Hello students, welcome to my channel. I am Rashmi, your MathsTeacher. तो इस वीडियो में हम देख रहे हैं हमारी एक्सरसाइज 10.1, पांच क्वेश्चन है, पांचों इसी वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो इंट्रोडक्शन जिन बच्चों ने देख लिया उन्होंने तो ये एक्सरसाइज कर ली होगी, क्योंकि इसी से रिलेटेड एग्जाम्पल्स भी मैंने वहां पर सॉल्व कराए थे। तो पहला क्वेश्चन देखो, represent graphically a displacement of 40 kilometre 30 degree east of north. तो नॉर्थ से ईस्ट की साइड में आपको 30 डिग्री पे जाना है और फिर वहां से आपको 40 किलोमीटर चलना है। डिस्प्लेसमेंट का मतलब क्या होता है कि आपको डिस्टेंस भी दिया हुआ है और आपको डायरेक्शन भी वहां पे दिया हुआ है। तो इसने क्या कहा, नॉर्थ से ईस्ट की चल, तरफ चलो। ईस्ट ऑफ नॉर्थ का मतलब यही है ना, नॉर्थ से ईस्ट की तरफ चलो। तो ये रहा हमारा नॉर्थ, ये रहा हमारा ईस्ट। तो हमें चलना किस तरफ, तरफ से, इधर से इधर की तरफ चलना है, नॉर्थ से ईस्ट की तरफ चलना है। और कितने डिग्री चलना है, 30 डिग्री। तो हम यहाँ पे एक 30 डिग्री का एंगल बना लेते हैं। हम इधर से चल रहे हैं ना, तो बहुत 30 डिग्री यहाँ पे बन जाएगा। तो ये मैंने यहाँ पे बना दिया एक 30 डिग्री का एंगल, ठीक है। किसके साथ में, इधर से इधर। डायरेक्शन आपको जरूर यहाँ पे मेंशन करनी कि भाई ये हमारा 30 डिग्री का एंगल है। अब इसने कहा कितना चलना है, 40 किलोमीटर। तो आप इसको नेमिंग कर दो ओ और इसको यहाँ पे लिख दो पी। तो या तो आप एक तरीका है कि आप सीधा का सीधा यहाँ पे लिख दो कि जो हमारा ओपी है वो आपका यहाँ पर कितना है, 40 किलोमीटर है, ठीक है। तो ये हमारा मेथड फर्स्ट है, ठीक है। लेकिन अगर आपको सेकंड मेथड से करना है, मेथड सेकंड में आपका यहाँ पर क्या है कि आपको स्केल लेना है, ग्राफ है, ग्राफ में स्केल लेते हैं। तो वैसे मैंने यहाँ पे स्केल ले लिया कि वन सेंटीमीटर जो है वो मेरा टेन किलोमीटर को दिखा रहा है। तो यहाँ पे वन सेंटीमीटर इसके ऊपर होगा, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, इस तरह से। तो वन सेंटीमीटर मेरा किसको दिखा रहा है, टेन किलोमीटर को। तो हम वन सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे यहाँ पे क्या करते हैं, चार कट कर लेते हैं। तो पहला मैं यहाँ लेती हूँ, वन जीरो टू टेन हो गया, ten to twenty, twenty two, thirty, thirty two, आपका ये कितना हो गया, फोर्टी हो गया। तो एक तरीका ये है, सीधा आप कह दो कि भाई यहाँ से यहाँ तक के डिस्टेंस जो है वो मेरी फोर्टी है, या फिर आप इस तरह से स्केल लेकर के भी इसको दिखा सकते हो। तो मेरा क्या हो गया, यहाँ से ओरिजिन से लेकर के यहाँ तक का कितना हो गया, फोर्टी किलोमीटर हो गया, ठीक है। तो ये दिखाने का तरीका है कि कैसे आपको दिखाना है। तो ये हमारा हो गया यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन, मेथड वन से भी एंड मेथड टू से भी। इसको अगर आप यहाँ पे नेमिंग कर दो तो ये ओ ए हो गया। तो ओ से लेकर के आप यहाँ मानो तो ए तक का आपका कितना है, फोर्टी किलोमीटर। हमने स्केल के थ्रू यहाँ पे लिया है। मेथड वन में अलग ओ पी हो जाएगा, मेथड टू में आपका ओ ए हो जाएगा। Now next, तो क्वेश्चन नंबर टू की तरह का भी हमने एग्जाम्पल लिया था कि classify the following measures as scalars और vector. तो स्केलर में आपका यहाँ पे क्या दिया होगा, ओनली मैग्नीट्यूड दिया होगा, ठीक है। ओनली मैग्नीट्यूड दिया वो हमारी स्केलर quantity होती है। और vector में आपका यहाँ पर क्या होता है, जिसमें मैग्नीट्यूड भी दिया हो साथ के साथ में एज वेल एज आपको वहां पे डायरेक्शन भी दिया हो। तो आपको देखना है कौन है जिसमें ओनली मैग्नीट्यूड है और कौन है जिसमें मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी है। तो ओनली मैग्नीट्यूड स्केलर हो जाएंगे और दोनों वहां पे होंगे तो आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, डायरेक्शन। अब टेन के जी क्या है, वेट है, ये आपका यहाँ पर क्या है, वेट है, और वेट के अंदर आपका क्या होता है, ओनली मैग्नीट्यूड होता है, कोई डायरेक्शन की जरूरत है क्या? जैसे कि मैं दो किलो आलू लेकर आई हूं तो उसमें कोई डायरेक्शन की जरूरत पड़ती है? नहीं पड़ती है ना। तो वेट में यहाँ पे क्या हो जाएगा, वेट हैज ओनली, वेट में आपका क्या होगा, ओनली मैग्नीट्यूड होगा, मैग्नीट्यूड होगा तो क्या हो जाएगा, ये स्केलर, क्या हो जाएगा, स्केलर, ठीक है। फिर टू मीटर्स नॉर्थ वेस्ट, अब ये आपका टू मीटर अगर हम देखें तो ये क्या है, एक टू मीटर मतलब डिस्टेंस है, डिस्टेंस के साथ साथ में हमें यहाँ पे क्या दिया हुआ है, डायरेक्शन भी दिया हुआ है। ये हमारा मैग्नीट्यूड है टू और ये हमारा क्या है, डायरेक्शन है। तो डिस्टेंस के साथ यहाँ पे डायरेक्शन भी है, इसीलिए ये क्या है, एक Vector है, ठीक है। तो लिख दिया भाई मैग्नीट्यूड भी है और डायरेक्शन भी है, तो ये एक Vector है। फोर्टी डिग्री क्या है, ये आपका यहाँ पर एंगल है। अब एंगल के लिए आपको क्या यहाँ पे कोई डायरेक्शन की जरूरत पड़ती है क्या कि फोर्टी डिग्री चल लो, फिफ्टी डिग्री चल लो? तो ओनली हमें यहाँ पे ये नहीं कहा कि फोर्टी डिग्री नॉर्थ की तरफ चलो या ईस्ट की तरफ चलो, जैसा अभी हमारा क्वेश्चन नंबर वन था, हमें सिर्फ यहाँ पे एक एंगल दिया हुआ है, एक ओनली एंगल जो होता है वो आपका यहाँ पर क्या होता है, मैग्नीट्यूड होता है, इसीलिए ये आपका यहाँ पे कौन सी quantity है, स्केलर quantity. Now forty watt, watt किसकी यहाँ पे यूनिट होती है, तो पावर की। किसकी यूनिट है ये, पावर की यूनिट है। तो जैसे तो थर्टी what का बल्ब ले आओ, फोर्टी what का ले आओ, हंड्रेड what का ले आओ, तो इसमें क्या होगा, आप बल्ब लेने जाओगे तो डायरेक्शन थोड़ी ना बोलोगे, तो वहां पे क्या बोलोगे, फोर्टी what का मुझे बल्ब दे दो, तो ओनली वहां पे एक नंबर यानी मैग्नीट्यूड ही चाहिए, तो ये आपका यहाँ पर क्या हो गया, स्केलर हो गया। फिर नेक्स्ट टेन की पावर माइनस नाइनटीन कुलाम्ब, ये क्या है, कुलाम्ब। तो कुलाम्ब की क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी चार्ज की ये आपका यूनिट है, तो इलेक्ट्रिसिटी चार्ज में आपका क्या होगा, ओनली नंबर होगा, कोई डायरेक्शन थोड़ी ना होगा। तो लिख दिया electric charge only magnitude scalar. Now ये तो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर किसकी यूनिट होती है, तो ये आपकी एक्सेलरेशन की यूनिट होती है ना। आपको यहाँ पे पता होना चाहिए कि ये यूनिट किसकी होती है, metre per second square acceleration. ये क्या है, rate of change of velocity. क्या होता है acceleration, rate of change of velocity होता है। और वेलोसिटी आपको मैंने बताया था इंट्रोडक्शन में कि क्या होती है, एक ये Vector quantity होती है। तो ये एक्सेलरेशन है, इसका मतलब यहाँ पे क्या है, rate of change of velocity. तो वेलोसिटी में तो डायरेक्शन आपको दिया ही होगा, तो इसीलिए ये आपका यहाँ पर क्या हो गया, Vector हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर थ्री, वो भी बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन है। ये classify the following as scalar and vector quantity, जैसे हमने अभी किया ना, सेम यहाँ पे भी तो यही था। ये देखो classify the following measures as scalar and vector, same यहाँ पे। अब पहला इसका यहाँ पे है टाइम पीरियड।
तो टाइम पीरियड क्या होगा? जैसे आपने अपने फ्रेंड को बोला कि आ, तुम आज मेरे यहाँ पे दो घंटे तक रुकना, बोला कि हम साथ में पढ़ाई करेंगे, आप दो घंटे के टाइम पीरियड तक मेरे यहाँ पे रुकना, तो उसमें कोई डायरेक्शन की जरूरत है क्या? नहीं है ना। तो इसमें आपका क्या होगा, ओनली क्या होगा, मैग्नीट्यूड होगा, ओनली मैग्नीट्यूड होगा, कोई डायरेक्शन यहाँ पर नहीं होगी। तो ये आपकी एक स्केलर quantity है, है ना। कहोगे दो घंटे के लिए आना, तीन घंटे के लिए आना, आधे घंटे के बाद आना, तो एक टाइम पीरियड बता रहे हो। फिर डिस्टेंस, तो डिस्टेंस, ओनली डिस्टेंस में भी क्या होगा कि मैग्नीट्यूड होगा, यानी कि मेरे मेरे घर से तुम्हारा घर पाँच किलोमीटर दूर है, मेरे घर से स्कूल दो किलोमीटर दूर है, तो आप एक नंबर के फॉर्म में बता रहे हो ना। जब हम किसी को एड्रेस बताते हैं कि तुम नॉर्थ की इस तरफ टर्न लेना, फिर लेफ्ट की तरफ टर्न लेना या वेस्ट की तरफ मुड़ जाना, तो वहां पे हमको डायरेक्शन चाहिए। लेकिन डिस्टेंस में क्या होती है, डायरेक्शन नहीं होती है, तो ये भी आपकी क्या होती है, एक स्केलर quantity होती है। Now force है, तो आप यहाँ पे देखो जैसे कोई चीज है, ये जैसे ये खड़ी हुई है, अब ये इधर गिर रही है, तो आप फोर्स किधर से लगाओगे, इधर से लगाओगे ना इसको बचाने के लिए। तो फोर्स में हमेशा आपको क्या दिया होगा, डायरेक्शन दिया होगा। जैसे जैसे आपको चलना है फाइव किलोमीटर चलना है, टूवर्ड्स ईस्ट चलना है, नहीं नहीं हम फोर्स करें ना, हाँ यहीं पे, तो फाइव किलोमीटर नहीं, इसमें होगा फाइव न्यूटन का हम फोर्स लगा रहे हैं टूवर्ड्स ईस्ट, ईस्ट की तरफ से हम यहाँ पे फोर्स लगा रहे हैं। तो फोर्स में हमेशा इंट्रोडक्शन में मैंने आपको सारी यूनिट्स लिखवाई थी कि कहाँ कहाँ पे आपका आएगा, ये रही, नहीं समझ में आता है तो यहाँ देखो, ये सारी स्केलर क्वांटिटीज है, ये सारी Vector quantities है। तो इसमें देखो फोर्स कहाँ आ रहा है, Vector में आ रहा है, क्योंकि इसमें डायरेक्शन की जरूरत होगी। अगर आप उसको उल्टी डायरेक्शन से फोर्स लगाओगे तो वो गिर जाएगा, इसीलिए ये आपकी एक Vector quantity है। ठीक है, तो मैंने एग्जाम्पल लिख दिया ताकि आपको बाद में नोट्स में समझ में आए कि फाइव न्यूटन टुवर्ड्स ईस्ट, ईस्ट से हम फोर्स लगा रहे हैं, तो यहाँ मैग्नीट्यूड भी है, डायरेक्शन भी है, तो ये Vector है। वेलोसिटी में अभी आपको समझा चुकी हूँ, इसमें भी आपका क्या होगा, मैग्नीट्यूड भी होगा, साथ के साथ में आपका डायरेक्शन भी होगा, तो ये एक Vector quantity है। अब वर्क डन, तो मैंने पांच दिन में अपना काम खत्म किया, मैंने दस दिन में अपना काम खत्म किया, तो यहाँ पे क्या होगा, ओनली मैग्नीट्यूड होगा, ओनली क्या होगा, मैग्नीट्यूड होगा। तो ये एक आपकी कौन सी quantity है, quantity है स्केलर quantity. ठीक है, चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम फोर। तो क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पे क्या कह रहा है, तो हमने Types of Vector पढ़ा था, ये यहाँ पे Types of Vector पढ़ा था जिसमें हमने छह तरह की डेफिनेशन पढ़ी थी, तो उसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन है। अ स्क्वायर, तो यहाँ पे मैंने बना लिया, ये बहुत छोटा समझ में नहीं आएगा, तो पी क्यू आर एस यहाँ पे एक स्क्वायर है, स्क्वायर की चारों साइड क्या होती है, इक्वल होती है ना। आइडेंटिफाई द फॉलोइंग वेक्टर्स, तो हमें यहाँ से ये वेक्टर्स आइडेंटिफाई करना है कि भाई को इनिशियल वेक्टर्स कौन कौन से हैं, इक्वल कौन कौन से, को लीनियर बट not equal कौन कौन से हैं। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले अगर आप यहाँ बात करते हो तो ये एक स्क्वायर है, तो सबके मैग्नीट्यूड यहाँ पे क्या होंगे, इक्वल होंगे।
सबसे पहले देखते हैं को इनिशियल Vector क्या होता है। अगर आप भूल गए हो तो दो या दो से ज्यादा Vector जिनका एक ही इनिशियल पॉइंट हो और टर्मिनल पॉइंट उनके अलग अलग हो, है ना। Two or more vectors having the same initial point are called co initial vector. तो सेम एक पॉइंट से दो कौन कौन से Vector आपके यहाँ स्टार्ट हो रहे हैं, तो देखो ये अगर मैं यहाँ पे पॉइंट लेती हूँ तो इससे एक Vector आपका ये जा रहा है, एक Vector आपका ये जा रहा है, है ना। एक ही पॉइंट से दो जा रहे हैं ना, ये एक पॉइंट है। जैसे ये वाला देखो, ये वाला, ये इधर से यहाँ से जा रहा है, ये एक इनिशियल पॉइंट है, यहाँ जाके इसका टर्मिनल पॉइंट है, ठीक है, पी पॉइंट से। और एक आपका यहाँ पे जा रहा है नीचे की तरफ, ये एस जो है वो इसका टर्मिनल पॉइंट है। तो एक ही इनिशियल पॉइंट पी पॉइंट जो है वो इसका भी, इसका भी इनिशियल पॉइंट है, पी क्यू का भी, और पी एस का भी जो है पी इनिशियल पॉइंट है। तो दोनों का सेम इनिशियल पॉइंट है, तो आपका एक Vector ए और एक Vector डी जो है वो को इनिशियल है। चलो अब यहाँ से देखो तो यहाँ पे देखो ये यहाँ पे स्टार्ट होके यहाँ खत्म हो रहा है, और ये वाला जो है वो यहाँ स्टार्ट होके यहाँ खत्म हो रहा है, ये वाला यहाँ स्टार्ट होके यहाँ खत्म हो रहा है। तो और कोई भी ऐसा पॉइंट देखो, यहाँ एरो दिख रहा है, यहाँ दिख रहा है, यहाँ दिख रहा है, यहाँ कोई भी एरो नहीं है। That means ये एक इनिशियल पॉइंट है और ये दो टर्मिनल पॉइंट इसके अलग अलग है। तो ये को इनिशियल के डेफिनेशन को फुलफिल कर रहा है कौन, Vector ए और Vector डी। तो ये आपके दोनों क्या है यहाँ पर को इनिशियल पॉइंट है, ठीक है, तो लिख दिया। Now second आपको कहा इक्वल वेक्टर्स कौन कौन से हैं, तो इक्वल वेक्टर्स की आपको डेफिनेशन समझ में आना चाहिए। इक्वल मतलब सब कुछ इक्वल, तो दो ही चीज हमारे पास होती है, या तो मैग्नीट्यूड होता है और एक डायरेक्शन होता है। तो जिसके मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों इक्वल होंगे वही आपके इक्वल वेक्टर्स होंगे। देखो यहाँ पे ये डायरेक्शन अलग है, चाहे मैग्नीट्यूड इक्वल है बट ये नहीं है, इनके डायरेक्शन सेम है बट जो मैग्नीट्यूड है वो अलग अलग है, इसलिए इक्वल Vector नहीं। इक्वल होने के लिए क्या होना चाहिए, मैग्नीट्यूड भी सेम होना चाहिए और डायरेक्शन भी सेम होना चाहिए, ठीक है। तो हम यहाँ पे किसको किसको कंपेयर कर सकते हैं, इसको इसके साथ कर सकते हैं और इसको इसके साथ, क्योंकि क्या कहा है आपको, इक्वल तो कहें तो सबके मैग्नीट्यूड यहाँ पे इक्वल है, क्योंकि ये क्या है, एक स्क्वायर है, तो स्क्वायर है तो ए का मैग्नीट्यूड बी का, सी का, डी का, क्योंकि सबकी लेंथ क्या होगी, इक्वल होगी, तो मैग्नीट्यूड तो सबके इक्वल है। अब देखते हैं डायरेक्शन किस किस की इक्वल है। तो अगर मैं पी क्यू का डायरेक्शन देखूं तो इस तरफ ये जा रहा है राइट हैंड साइड में, और अगर मैं आर एस का देखूं तो इसका डायरेक्शन किस तरफ है, लेफ्ट साइड है, तो इसका जा रहा है राइट साइड, इसका जा रहा है लेफ्ट साइड। तो चाहे मैग्नीट्यूड इक्वल है बट डायरेक्शन इक्वल नहीं है, इसलिए ये इक्वल वेक्टर्स नहीं है। अब हम पी एस को देखते हैं तो पी एस का डायरेक्शन क्या है, डाउन साइड है, और क्यू आर का डायरेक्शन क्या भी डाउन साइड है, और magnitude of B vector is equal to magnitude of D vector, क्योंकि स्क्वायर है और इनकी डायरेक्शन भी इक्वल है, तो ये Vector इस Vector के यहाँ पे क्या हो जाएगा, इक्वल। तो ये दोनों क्या है आपके इक्वल Vector. समझ में आ गया ना, क्योंकि इनकी डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों इक्वल है, बल्कि इसका डायरेक्शन इधर है और इसका डायरेक्शन उधर है, मैग्नीट्यूड चाहे इक्वल हो लेकिन डायरेक्शन अलग अलग है, इसलिए इक्वल वेक्टर्स नहीं है। तो हम लिख लेते हैं आंसर।
नाउ आपको यहाँ पे हमने ये लिख दिया, here magnitude of A B C, A B C and D are equal and direction of only B and C is same है, B is same as direction of D, only B का डायरेक्शन है वो डी के इक्वल है, तो ये दोनों आपके इक्वल वेक्टर्स हो गए। नाउ थर्ड आपको यहाँ पे कहा कोलिनियर बट नॉट इक्वल, वो कोलिनियर तो होने चाहिए बट इक्वल नहीं होने चाहिए। तो आप यहाँ पे देखो ये आधा काम हम यहाँ पे कर चुके हैं। कौन से Vector है जो इक्वल नहीं है, तो ए Vector सी Vector के इक्वल नहीं है, क्योंकि अभी जस्ट हमने दिया कहा कि डी जो है वो बी के इक्वल है क्योंकि दोनों का मैग्नीट्यूड डायरेक्शन सेम है, लेकिन ए Vector सी Vector के इक्वल नहीं है क्योंकि मैग्नीट्यूड तो इक्वल है बट डायरेक्शन दोनों का अपोजिट है। तो अब हम यहाँ पे यही शो कर दें कि ए एंड सी इक्वल तो नहीं है बट क्या वो कोलिनियर है, क्योंकि हमें दोनों शो करना है, नॉट इक्वल कोलिनियर। तो नॉट इक्वल सिर्फ ए एंड सी है, इन्हीं को हम कोलिनियर शो कर देते हैं। तो कोलिनियर कौन होते हैं? Two or more vectors are said to be collinear if they are parallel to same line irrespective of their magnitude and direction. तो दो या दो से तीन Vector जो किसी एक लाइन के पैरेलल हो, किसी भी एक, कोई भी एक लाइन ले लो उसके पैरेलल होने चाहिए, चाहे उनका मैग्नीट्यूड अलग ना अलग हो, चाहे उनका डायरेक्शन अलग हो, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन उसमें मैटर नहीं करेगा, बट वो किसी एक लाइन के क्या होने चाहिए, पैरेलल होने चाहिए। तो देखो ये एक स्क्वायर है, तो ये लाइन इस लाइन के क्या है, पैरेलल है। अब मैं इसके पैरेलल एक लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर देती हूँ, मैं इसको लाइन एल कह देती हूँ। तो ये दोनों आपस में पैरेलल है तो ऑब्वियसली इसके भी पैरेलल होंगे, तो ये इसके पैरेलल, ये इसके पैरेलल, तो यही तो आपको डेफिनेशन चाहिए, two or more vectors are said to be collinear if they are parallel to the same line. ये दोनों पैरेलल है किसके, इस लाइन के, इसीलिए ये आपके यहाँ पे क्या है, कोलिनियर है। तो हमने यहाँ पे क्या कह दिया कि Vector ए Vector सी आपके कोलिनियर तो है बट ये आपके इक्वल नहीं है, इक्वल नहीं है क्योंकि डायरेक्शन सेम नहीं है। ठीक है, तो हमने यहाँ पे दिख गया कि पहले से ही मैंने बता दिया कि ए एंड सी पैरेलल क्योंकि पी क्यू आर एस क्या एक स्क्वायर है, और हमने एक लाइन ड्रॉ करी, वो, वो हमने अपने चॉइस से उसको पैरेलल यहाँ पे ड्रॉ की, तो दोनों आपस में पैरेलल है ही है और इसको हमने पैरेलल ही यहाँ पे ड्रॉ की। तो हमने लिख दिया A and C are parallel to line L, hence collinear, but A is not equal to vector A is not equal to vector C since they are opposite in direction. तो हमने कह दिया कि vector A and vector C collinear तो है बट ये पैरेलल नहीं है। चलो last question, now true false देखना है। Vector A and minus of vector A are collinear. तो कोलिनियर की अभी आपने जस्ट डेफिनेशन देखी थी कि कोई एक लाइन है एल, वो उसके अगर दो Vector, चाहे उनका डायरेक्शन कुछ भी हो चाहे उनका मैग्नीट्यूड कुछ भी हो, अगर वो आपस में यहाँ पे क्या है पैरेलल हो जाते हैं, अगर इस लाइन के ये दोनों पैरेलल हो जाते हैं तो वो वेक्टर्स क्या हो जाते हैं, कोलिनियर हो जाते हैं। यही कहा, चाहे मैग्नीट्यूड कुछ भी हो चाहे डायरेक्शन कुछ भी हो उनका, है ना, इसका डायरेक्शन इधर है इसका डायरेक्शन इधर है, ये जस्ट मैंने अभी आपको समझाया, बट ये दोनों इस लाइन एल के पैरेलल है इसीलिए कोलिनियर है। तो यहाँ देखो Vector ए क्या होगा, Vector ए मान लिया कि हमने ये वाला है, अब ये माइनस ऑफ Vector ए तो ये क्या होगा, इस तरफ होगा, है ना, माइनस ऑफ Vector ए आपका यहाँ पे क्या होगा, इस डायरेक्शन में होगा, क्योंकि जो इसके डायरेक्शन उसका अपोजिट डायरेक्शन है ना।
और कोई भी एक लाइन हम यहाँ पे ले लेते हैं एम, तो ये दोनों अगर ये दोनों अगर इस लाइन एम के पैरेलल है तो ये क्या है, कोलिनियर। तो डेफिनेशन आपकी यहाँ पे क्या हो रही है, ट्रू हो रही है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया है ट्रू है, क्योंकि हमने यहाँ पे कह दिया कि भाई ये लाइन पैरेलल ली है और ये आपके यहाँ पे कोलिनियर है, क्योंकि सब कुछ आपस में पैरेलल है, इसीलिए ये हमारी इस कंडीशन को ट्रू करता है, ठीक है। नाउ सेकंड क्या कह रहा है, two collinear vectors are always equal in magnitude. ये तो गलत बात है, ये स्टेटमेंट आपका यहाँ पे क्या है, फॉल्स है। क्यों? क्योंकि देखो ये कोलिनियर का मतलब क्या होता है, किसी एक लाइन के दो अलग अलग वेक्टर्स क्या हो, पैरेलल हो, चाहे उनका मैग्नीट्यूड कुछ भी हो, चाहे उनका डायरेक्शन कुछ भी हो। जैसे मैंने ये वाला मैग्नीट्यूड को, ये वाली लाइन को मैंने वेक्टर को बढ़ा दिया, ये ए है, ये बी है, इसका डायरेक्शन इधर है, इसका डायरेक्शन इधर है, इसका मैग्नीट्यूड मान लो कि फाइव है, इसका मैग्नीट्यूड यहाँ पे टेन है, बट ये इस लाइन के पैरेलल है इसलिए कोलिनियर है, चाहे इनका मैग्नीट्यूड कुछ भी हो, चाहे इनका डायरेक्शन कुछ भी हो। तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट क्या है, फॉल्स है कि भाई उनका मैग्नीट्यूड इक्वल होगा तभी वो कोलिनियर होंगे, तो गलत बात है। उनका मैग्नीट्यूड चाहे कुछ भी हो, वो बस एक किसी एक लाइन के क्या होने चाहिए, पैरेलल होने चाहिए। तो ये आपका स्टेटमेंट यहाँ पे क्या हो गया, सेकंड वाला फॉल्स हो गया। नाउ थर्ड वाला देखते हैं, two vectors having same magnitude are collinear. तो ये भी आपका यहाँ पर क्या है, फॉल्स है कि कोई भी दो वेक्टर ऐसे हैं जिनका मैग्नीट्यूड सेम है तो वो क्या होंगे, कोलिनियर होंगे। नहीं, उनका मैग्नीट्यूड सेम होने पर वो कोलिनियर नहीं होते हैं। वो अगर किसी एक लाइन के दोनों अगर पैरेलल हैं तब भी वो क्या होंगे, कोलिनियर होंगे। मैग्नीट्यूड चाहे भले उनका इक्वल हो, चाहे उनका मैग्नीट्यूड वहां पे इक्वल ना हो, कंडीशन है कि वो इस लाइन के क्या होने चाहिए, कोई भी एक लाइन है उसके क्या होने चाहिए, पैरेलल होने चाहिए। तो ये स्टेटमेंट भी आपका यहाँ पर क्या है, फॉल्स है। तो सब कुछ आपको जो पूछा है वो कोलिनियर से ही पूछ रहे हैं। फिर two collinear vectors having the same magnitude are equal, तो ये भी हमारा फॉल्स है। देखो दो कोलिनियर वेक्टर है मेरे पास, ये है, ये है, ये दोनों इस लाइन के पैरेलल है तो ये कोलिनियर हो गए। हैविंग द सेम मैग्नीट्यूड, मैं इसको भी फाइव कर देती हूँ, ये टेन है ना तो इसको भी मैं टेन कर देती हूँ, है ना, इसको मैं बढ़ा के यहाँ पे टेन कर देती हूँ। आर इक्वल, तो क्या ये आपस में आपके इक्वल होंगे? नहीं, क्योंकि इक्वल होने के लिए हमारे पास दो कंडीशन होती है कि उनका मैग्नीट्यूड भी इक्वल होना चाहिए और उनका डायरेक्शन भी क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। बट देखो इन दोनों, ये ये दोनों, ये तीनों आपके कोलिनियर है, इसका मैग्नीट्यूड भी टेन है, इसका मैग्नीट्यूड भी टेन है, बट डायरेक्शन दोनों की अलग अलग है, इसीलिए ये आपके यहाँ पर क्या नहीं होंगे, ये आपके इक्वल नहीं होंगे, इक्वल वेक्टर्स नहीं होंगे। तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट भी आपका यहाँ पे क्या है, फॉल्स है। तो फोर्थ वाला भी हमारा कितना हो गया, फॉल्स हो गया, ठीक है। तो ये हो गई हमारी exercise 10.1 finish. Now next video में देखेंगे 10.2। वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है तो उसको लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में। Thank you.